नमस्कार आदाब मैं डिस्टिट रामबन SSP PD नित्या आप लोगों से ये गुजारिश करती हूँ कि जिस तरह थर्ड वेव कोविड की लहर एक फिर दुबारा आने की संभावना है उसी प्रकार हमें पारी साफधानिया बरतनी है और जो कोविड एप्रोप्रियेट बिहेव निस्टिक पुलीस बताती रहती है ये वक्त आ गया है कि इसको अब सकती से हम फॉलो करें ये मैं आप हम सब इसके जिम्मेदार है कि जैसे कोविड अप्रोप्रियेट बिहेवियर्स मास्क लगाना दोगच की दूरी रखना सानिटाइजर यूज करना और हाथ को साफ करते रहना, cleanliness maintain करना, ये सारी चीजों को seriously लेने का वक्त फिर से आ गया है, एक ये भी प्रक्रिया चल रही थी कि कोविड अब खतम हो गया है, बजार खुल गया है, सब कुछ open हो गया है, रेस्टरांट्स खुल गया है, तो हम अब आराम से बैट के घूम सकते हैं, हम अब कोव कोविड की वैक्सीन आ गई हैं, और district administration वैक्सीन को काफी तेजी से doses monitor भी कर रही है, लोगों को से अपील भी की जा रही है, वैक्सीनेशन लगाएं, लेकिन वैक्सीनेशन लगाने के बाद भी, हमें कोई वज़ा नहीं है कि हम अपने COVID appropriate behavior को लेके ढिलाई करें, हम पुलीस करनी होके भी vaccination लगा के भी, हम COVID appropriate behavior follow करते हैं, और मेरी जनता से भी अपील है कि वो जहां पर भी जाये, चाहे वो अपने घर पे रहे हैं, या marketplace में जाये, banks में जाये, public places में जाये, parks में बठे हैं, कहीं भी बठे हैं, वो ये appropriate behaviors follow करें, अभी district police रामबन administration के साथ मिलके, दो त learning of, जो shops, COVID appropriate behavior follow नहीं कर रहे हैं, जादा भीड इखटा कर रहे हैं, जो restaurants guidelines follow नहीं कर रहे हैं, उन पे भी बड़ी सक्त कारवाई चल रहे हैं, punishment एक जरिया है, implementation का, लेकिन awareness, एक sensitivity COVID को लेके बहुत जादा जरूरी है, क्योंकि आने वाले time में, यही sensitivity आपको दुबारा third wave की च पेट से आने से बचा सकती है, हम district police, रामबन, administration, रामबन के लोगों से यह appeal करते हैं, कि जो guidelines government ने जारी की है, mask को लेके, social distancing को maintain करते हुए, over crowding कोई भी public carriage में ना करते हुए, और sanitizer और hand wash का use करने के लिए, यह चीज़े आप follow करें, अपने घर परिवार में भी लोगों को ब बचें, तो मेरा आप सबसे यही अनुगरा रहेगा, thank you